Hello guys, welcome to Chemboost again. So today we will discuss alkenes lecture number 8. Basically इस लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे Chemical reactions of alkenes को, जिसमें आज हम देखेंगे addition of halogen acids को। सबसे पहले देखेंगे कि रिएक्शन कैसे होती है, एग्जांपल्स के थ्रू एनालाइज करेंगे। Then हम देखेंगे Markovnikovs rule, anti Markovnikovs rule, जिसे Peroxide इफेक्ट या Kharasch effect बोल देते हैं। इस लेक्चर के बाद आपका इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा, कब हमें मार्कोवनिकोव्स लगाना है, कब हमें Peroxide इफेक्ट लगाना है, एच बी आर के साथ ही क्यों Peroxide इफेक्ट हमें मिलता है। एग्जाम्पल्स भी करेंगे हम इस कॉन्सेप्ट के बेस पर। तो चलिए, बहुत ही नॉलेजेबल लेक्चर होने जा रहा है। Let's start the lecture. तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं Chemical reactions of alkene में नेक्स्ट रिएक्शन जो है addition of halogen acids. Halogen acids बोले तो एच सी एल हो गया, एच बी आर हो गया एंड एच आई हो गया। बहुत ही कॉमन सी बात है। अब देखिए, जब हम Alkenes की रिएक्शन करवाते हैं halogen acids के साथ तो हमारे पास एल्काइल हैलाइड्स की फॉर्मेशन हो जाती है। Alkenes on reaction with halogen acids form alkyl halides. इसको समझने के लिए हम जनरल एल्कीन लेते हैं, उसमें एडिशन करवाते हैं हम हेलोजन एसिड का, तो हमारे पास देखिए एल्काइल हैलाइड की फॉर्मेशन हो जा रही है। मोर स्पेसिफिकली बात करें तो हम लेते हैं इथीन और उसमें एडिशन करवाते हैं एच बी आर का, तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है ब्रोमो इथेन की। किस तरीके से? C S three C H two B R, ये है हमारे पास ब्रोमोइथेन। कॉमन नेम लेंगे तो क्या होगा? इथाइल ब्रोमाइड। अब देखिए, हमारे पास जो halogen acids हम ले रहे हैं उनका जो ऑर्डर है रिएक्टिविटी का इस रिएक्शन में वो होगा एच आई का सबसे ज़्यादा, then H B R and then H C L. अब क्वेश्चन अराइज होता है कि सर आखिर ऐसा क्यों? अब देखिए, जो ये रिएक्शन है addition of halogen acids, ये भी हमारे पास एक इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है एडिशन ऑफ हेलोजन्स की तरह।
अब देखिए हमारे पास एच बी आर है, यहाँ से जितना जल्दी इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा उतना फास्ट हमारे पास रिएक्शन होगा। अब इलेक्ट्रोफाइल कब जनरेट होगा? जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा। जितना इजी ये बॉन्ड ब्रेक होगा उतना इजी हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा और उतने ही फास्ट हमारे पास ये रिएक्शन होगी। तो आप देखिए जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है एच सी एल की वो है 430 किलो जूल पर मोल एंड एच बी आर की है 360 किलो जूल पर मोल एंड एच आई की है 300 किलो जूल पर मोल। देखिए एच सी एल की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी सबसे ज़्यादा है इनके कंपैरिजन में, तो इस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमें ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, मतलब इलेक्ट्रोफाइल काफ़ी डिफिकल्टी से जनरेट होगा एज कंपेयर टू हम बात करें H B R and H I. H I की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी इन सब में कम है, तो यहाँ से ये बॉन्ड काफ़ी इजीली ब्रेक होगा और हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल इजीली जनरेट होगा और रिएक्शन फास्ट होगी। That's why हमारे पास ये ऑर्डर है। इसे हमने किसके बेस पे एक्सप्लेन किया? On the base of bond dissociation energy. Clear हुआ कॉन्सेप्ट? उसके बाद हमने बोल तो दिया Alkenes जब रिएक्शन करती हैं halogen acids के साथ तो एल्काइल हैलाइड्स की फॉर्मेशन हो जाती है, लेकिन ये इतना सिंपल भी नहीं है। जो एक्चुअल प्रोडक्ट हमारे पास फॉर्म होगा वो इस बात पर डिपेंड करता है कि हमारे पास एल्कीन सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल। ये कॉन्सेप्ट आपको और क्लियर होगा जब हम लेक्चर में थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। फॉर the timing आप इतना याद रखिए और इसे नोट डालकर लिख लीजिए। तो चलो आप इसे नोट करो, फिर हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। तो चलिए dear students, addition of halogen acids में सबसे पहले आप लिखेंगे addition to symmetrical alkenes. Symmetrical alkenes मतलब वो Alkenes जहां पर डबल बॉन्ड के दोनों side same kind of atoms या ग्रुप्स हों। क्या कहना चाह रहा हूं, देखिए जिस तरीके से इथीन है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इस साइड देखें तो H है और H है, इस साइड देखें तो यहाँ भी H है और यहाँ भी H है। देखिए जो डबल बॉन्ड है उसके दोनों side same kind of atoms हैं। इसी तरीके से अगर हम बात करें ब्यूटोइन की तो यहाँ पर आप देखिए C S three C H, इस साइड है सी एस थ्री और H, double bond C S three H, यहाँ पर भी देखिए सी एस थ्री है और एच है, यानी सेम काइंड के हैं। तो हमारे पास ये है सिमेट्रिकल एल्कीन। तो देखिए अगर हमारे पास एल्कीन सिमेट्रिकल है तो थ्योरेटिकली हमारे पास एक ही प्रोडक्ट पॉसिबल होगा। किस तरीके से, आइए देखते हैं। इथीन है, इसमें हम ऐड करवाते हैं एच बी आर, तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है C S three C H two B R की, यानी ब्रोमोइथेन।
अब ज़रूरी नहीं है आप बी आर को इसी कार्बन के साथ दिखाएं, आप इस कार्बन के साथ भी दिखा सकते हैं। वैसे अगर हम इस वाले के साथ दिखाएं तो हमारे पास ये ऐसे हो जाता, इसे अलग से लिख लीजिएगा, इसमें नहीं है। C H two B R C H three, ये भी हमारे पास क्या है, ब्रोमोइथेन ही तो है। डेट्स वाई ये बोल रहा है कि जब एल्कीन सिमेट्रिकल हो तो हमारे पास थ्योरेटिकली एक ही प्रोडक्ट पॉसिबल होता है। इसी तरीके से ब्यूट टू ईन में अगर हम एच सी एल ऐड करें तो हमारे पास फॉर्मेशन होगी, किसी भी कार्बन के साथ आप सी एल को अटैच कर सकते हैं, C H three C H C L C H two C H three. आप इस कार्बन के साथ भी कर सकते थे, लेकिन ऐसा कब तक करते रहेंगे, जब तक हमारे पास एल्कीन सिमेट्रिकल रहेगी। तो ये है हमारे पास टू क्लोरोब्यूटेन। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट। अब हम देखते हैं इसकी मैकेनिज्म, आपको बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो जाने वाली है। ये बात मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि जो addition of halogen acids है वो एडिशन ऑफ हेलोजन्स की तरह इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, और इस मैकेनिज्म में बेसिकली हमारे पास टू स्टेप्स होते हैं। Addition of halogen acids to alkene is also an electrophilic addition reaction like addition of halogen and occur in following two steps. अब हम सबसे पहले करते क्या हैं, आयोनाइजेशन करवाते हैं। यही एग्जांपल ले लेते हैं इथीन वाला, एच बी आर का। तो ये इधर और हमारे पास बन गया H plus plus B R minus ionization. अब उसके बाद हम देखते हैं स्टेप वन। आई थिंक अब आपको थोड़ी और पिक्चर क्लियर हो रही होगी कि ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी ये क्यों था, H I then H B R and then H C L, क्योंकि अब आपने देखा कि जितनी जल्दी H plus जनरेट होगा उतनी फास्ट हमारे पास रिएक्शन होगी। अब H plus जनरेट कब होगा, जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा। जितनी आसानी से ब्रेक होगा उतनी इजीली हमारे पास H plus फॉर्म होगा और रिएक्शन होगी। HI के केस में हमारे पास सबसे कम बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी थी, दैट्स वाई इसकी जो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी है सबसे ज़्यादा है। उसके बाद स्टेप वन देखते हैं हम, C H two double bond C H two plus H plus, ये है हमारे पास इथाइलिन, और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है इथाइल कार्बोकैटायन की, C H two plus C H three.
C S three, ये है हमारे पास इथाइल कार्बोकैटायन। ये हो गया हमारे पास स्टेप वन। इसके बाद हम देखते हैं स्टेप टू। इसमें क्या होता है, जो बी आर नेगेटिव यानी न्यूक्लियोफाइल है, ये वह हमारे पास जो फर्स्ट स्टेप है ये स्लो होता है, slow step plus C H two plus C S three. अब जो बी आर नेगेटिव है ये इधर अटैक करेगा, ये है हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक अटैक, न्यूक्लियोफिलिक अटैक, ये हमारे पास फर्स्ट स्टेप होता है और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है ब्रोमोइथेन की। यही बात हमने ऊपर लिखी। आई थिंक आप कोई डाउट नहीं रह गया होगा कि किस तरीके से हमारे पास ब्रोमोइथेन या इथाइल ब्रोमाइड फॉर्म हुआ था। तो ये तो बात हो गई डियर हमारे पास सिमेट्रिकल Alkenes की। अब अनसिमेट्रिकल हो तो क्या करें, उस केस को भी देखेंगे। फॉर द टाइमिंग आप इसे नोट कीजिए। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अभी हमने देखा एडिशन टू सिमेट्रिकल Alkenes, अब हम देखेंगे एडिशन टू अनसिमेट्रिकल Alkenes. देखिए वहाँ पर हमने बोला था कि जब हम एडिशन करेंगे सिमेट्रिकल Alkenes में तो हमारे पास थ्योरेटिकली एक ही प्रोडक्ट पॉसिबल होता है, लेकिन जब हम एडिशन करते हैं अनसिमेट्रिकल Alkenes में तो हमारे पास थ्योरेटिकली टू प्रोडक्ट्स पॉसिबल होते हैं। When the alkene is unsymmetrical, two products are theoretically possible. किस तरीके से, आइए एग्जांपल की हेल्प से अंडरस्टैंड करते हैं। प्रोपीन में हम एडिशन करवाते हैं एच बी आर की डार्क में या एब्सेंस ऑफ पेरोक्साइड्स में, तो हमारे पास टू प्रोडक्ट्स यहाँ पर थ्योरेटिकली फॉर्म होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? एक होता है टू ब्रोमोप्रोपेन और एक होता है वन ब्रोमोप्रोपेन। आइए देखते हैं। जब हम बी आर को यहाँ पर लगाते हैं, यानी C S three C H B R C S three, देखो जब सिमेट्रिकल था तो मैं बोल रहा था कि बी आर को आप कहीं भी अटैच कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अनसिमेट्रिकल है, तो यहाँ पर वो फंडा नहीं चलेगा, आगे चलोगे खुद समझ जाओगे। तो अगर बी आर यहाँ अटैच करवाएं तो बन जाएगा C S three C H two C H two B R. ये है हमारे पास टू ब्रोमोप्रोपेन, टू ब्रोमो प्रोपेन, ये है हमारे पास वन ब्रोमोप्रोपेन, वन ब्रोमो प्रोपेन, ये है हमारे पास बी आर। अब हमारे पास जो ये है यानी टू ब्रोमोप्रोपेन, ये तो है डियर मेजर प्रोडक्ट और ये है डियर माइनर प्रोडक्ट। अब क्वेश्चन अराइज होता है ऐसा क्यों, तो उसे जानते हैं। उसको समझने के लिए हमें एक रूल समझना पड़ेगा जो कि काफ़ी फेमस है, वो है Markovnikovs Rule. बेसिकली हमारे पास मार्कोवनिकोव एक रशियन केमिस्ट थे जिन्होंने इस तरीके की काफ़ी एडिशन रिएक्शंस को स्टडी किया और एक एम्पेरिकल रूल दिया 1869 में अपने नेम पर, जो है Markovnikovs Rule, जो क्या कहता है कि जब हम अनसिमेट्रिकल रीएजेंट्स की एडिशन करते हैं अनसिमेट्रिकल Alkenes में, तो वो एडिशन कुछ इस तरीके से होती है कि जो हम ऐड कर रहे हैं उसका नेगेटिव पार्ट तो हमारे पास कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में उस कार्बन के पास जाएगा जिसके पास कम हाइड्रोजन एटम्स होंगे। आई रिपीट, हमारे पास जब हम एडिशन करेंगे अनसिमेट्रिकल रीएजेंट्स की अनसिमेट्रिकल Alkenes में, तो वो एडिशन कुछ इस तरीके से होगी कि जो मॉलिक्यूल हम ऐड कर रहे हैं उसका negative part carbon carbon double bond में उस कार्बन के पास जाएगा जिसमें हमारे पास lesser number of hydrogen atoms होंगे। यही बात हमने यहाँ लिखी है। The addition of unsymmetrical reagents such as HX, H2O, HOX, etc. to unsymmetrical alkenes occur in such a way that the negative part of the addendum, that is adding molecule, goes to that carbon of the double bond which carries lesser number of hydrogen atoms. Example देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। हम एग्जाम्पल लेते हैं टू मिथाइल प्रोपीन का। टू मिथाइल प्रोपीन। अब देखिए डियर, इसमें हम एडिशन करवाते हैं एच सी एल की, तो इसमें हमारे पास पॉजिटिव पार्ट ये है, नेगेटिव पार्ट ये है। Markovnikov Rule के अकॉर्डिंग नेगेटिव पार्ट कहाँ जाएगा एडिंग मॉलिक्यूल का, वो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में उस कार्बन के पास जाएगा जहाँ पर lesser number of hydrogen atoms होंगे। यहाँ पर कितने हैं, है ही नहीं। यहाँ पर कितने हैं, टू, तो यहाँ पर ऐड करेंगे ना तो हमारे पास बन जाएगा C S three carbon C S three, यहाँ पर एच और यहाँ पर नेगेटिव पार्ट सी एल। ये हमारे पास बन गया टू क्लोरो Two chloro two methyl propane. अब मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पर हमारे पास मेजर प्रोडक्ट ये क्यों बना, क्यों बना डियर? Markovnikovs Rule से हमारे पास यहाँ पर lesser number of hydrogen atoms हैं, डेट्स वाई यहाँ पर। अब आपसे कोई पूछे, आप तो आंसर कर देंगे ना आपकी आखिर ऐसा क्यों हुआ, तो ये हमारे पास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ से भी एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ सकते हैं Markovnikovs Rule को कि जब हम मॉलिक्यूल को ऐड करते हैं अनसिमेट्रिकल एल्कीन में तो जो नेगेटिव पार्ट है वो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में उस कार्बन के पास जाएगा जिसमें lesser number of hydrogen atoms होंगे। तो ये वाला कार्बन है, यानी ये मान लो सी वन है तो टू के पास हमारे पास ये जाएगा। तो आप इसको नोट करो, फिर हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ और इसकी थ्योरेटिकली एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं theoretical explanation of Markovnikovs Rule कि हमारे पास जब हमने प्रोपीन में एच बी आर की एडिशन करवाई डार्क में, तो हमारे पास टू ब्रोमोप्रोपेन और वन ब्रोमोप्रोपेन फॉर्म हुए। टू ब्रोमोप्रोपेन हमारे पास मेजर प्रोडक्ट बना, वन ब्रोमोप्रोपेन हमारे पास माइनर प्रोडक्ट बना। अब हमारे पास टू ब्रोमोप्रोपेन ही क्यों मेजर बना, वन ब्रोमोप्रोपेन क्यों नहीं? हो सकता है ये नए क्वेश्चन, तो आइए उसी को आंसर करने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं हम प्रोपीन का ही। अब मैं कई बार बोल चुका हूं कि जो एडिशन है halogen acids की एल्कीन में वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। तो फर्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या होता था, H plus का एडिशन होता था, तो वही हम यहाँ पर कर देते हैं एडिशन ऑफ H plus. अब वो मैं कहाँ करूँ, यहाँ पर मान लो ये है कार्बन वन, ये है कार्बन टू। आप में से कोई कहेगा सर वन पे करो, कोई कहेगा टू पे, तो दोनों की मान लेते हैं। पहले हम करते हैं एडिशन एट सी वन, यानी कार्बन वन जो है एडिशन एट सी वन। अगर वन पे करते हैं तो क्या फॉर्म होगा हमारे पास, C S three C H plus C S three. समझ गए होंगे कई लोग। अब इसी तरीके से अगर हम टू पे करें एडिशन एट सी टू, तो हमारे पास क्या होगा, C S three C H two C H two plus. अब डियर डियर डियर, ये हमारे पास कौन सा कार्बोकैटायन है, सेकेंडरी कार्बोकैटायन।
और ये हमारे पास कौन सा है? प्राइमरी कार्बोकैटायन। स्टेबल कौन सा है? सेकेंडरी कार्बोकैटायन। रिएक्टिव इंटरमीडिएट में बहुत ही डीप में हम ये चीज़ जान चुके हैं। तो कौन सा बनना पसंद करेगा, सेकेंडरी या प्राइमरी? ऑब्वियसली सेकेंडरी, क्योंकि वो स्टेबल है। तो उसी तरीके से हमारे पास नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास बी आर नेगेटिव अटैक करता था और फॉर्म कर देता था प्रोडक्ट। यहाँ पर बनेगा C S three C H B R C S three, यानी टू ब्रोमोप्रोपेन। आप समझ आ गए ना क्यों हमारे पास ये मेजर है, क्योंकि यहाँ पर सेकेंडरी कार्बोकैटायन बन रहा है मेजर। अगर यहाँ पर करेगा अटैक तो ये माइनर बना देगा, यानी one bromopropane C S three C H two C H two B R, ये है हमारे पास वन ब्रोमो प्रोपेन और ये है हमारे पास माइनर प्रोडक्ट। आई थिंक अब कोई भी डाउट नहीं रह गया होगा। तो ये है हमारे पास theoretical explanation of Markovnikovs rule. ध्यान से समझिए और इसे नोट कीजिए, फिर हम इस कॉन्सेप्ट के बेस पर क्वेश्चंस को देखते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने प्रॉब्लम लिख दी है। जो भी कॉन्सेप्ट अभी तक हमने सीखा है आपको वो यहाँ अप्लाई करना है। प्रीवियस lectures के कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर अप्लाई होंगे, तो उन्हें ध्यान में रखकर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, वीडियो को पॉज करें, अदरवाइज हम डिस्कस करेंगे ही। कर लिया ट्राई, आओ डिस्कस करते हैं। सॉल्यूशन। सबसे पहला स्टेप क्या होता है डियर? प्रोटॉन का एडिशन। तो यहाँ मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ H प्लस, और ये हमारे पास स्लो स्टेप होता था, तो हमारे पास यहाँ पर बन जाएगा C S three C H plus C S three, क्योंकि हमारे पास आपको पता है, हमने पहले भी कई बार डिस्कस कर लिया है कि कार्बोकैटायन जब जब बनता है तो वहाँ पर हमें ये देख लेना चाहिए कि कहीं उससे ज़्यादा स्टेबल तो नहीं बन रहा रीअरेंज करके। तो आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ पर हाइड्राइड शिफ्ट करें तो यहाँ पर और स्टेबल कार्बोकैटायन बन सकता है। किस तरीके से वो देखिए। अब इसको मैं ऊपर लिख देता हूँ और इसको नीचे सी एस थ्री एच। अब यहाँ से होगा हमारे पास हाइड्राइड शिफ्ट। ऑलरेडी हम ये डिस्कस कर चुके हैं पहले भी कई बार, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट।
तो हमारे पास बनेगा C S three C C S three plus C H two C S three. ये हमारे पास कौन सा कार्बोकैटायन था डियर? डायरेक्टली टू कार्बन से अटैच है तो सेकेंडरी कार्बोकैटायन था। यहाँ पर डायरेक्टली तीन के साथ तो हमारे पास ये टर्शरी कार्बोकैटायन है जो कि ज़्यादा स्टेबल है। उसके बाद बस फिर वही हम क्या करते थे, बी आर नेगेटिव का अटैक करवा देते जो कि हमारे पास फर्स्ट स्टेप होता था। तो ये हमारे पास इस कार्बन पर अटैक करेगा और फॉर्म कर देगा C S three C C S three B R C S two C S three. क्या नाम होगा इसका? Two bromo two methyl butane. Clear? Hopefully सबका ठीक हुआ होगा, नहीं हुआ तो भी कोई बात नहीं, आप इसे समझकर नोट करो। मैं आपको एक और क्वेश्चन देता हूं, बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो जाने वाली है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने प्रॉब्लम लिख दी है। सेम कॉन्सेप्ट लगाना है जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में लगाया था। वीडियो को पॉज करें और आप सभी इसी क्वेश्चन को ठीक कीजिए। कर लिया ट्राई, तो आओ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते थे, H plus का एडिशन। तो हमारे पास क्या बन जाता था, C S three C S three C S three C H plus C S three. ये हमारे पास बन गया सेकेंडरी कार्बोकैटायन। अब कार्बोकैटायन बन गया तो रीअरेंजमेंट क्या हो रही है जी, हो रही है बिल्कुल। यहाँ से क्या होगा, मिथाइल शिफ्ट। रीअरेंजमेंट कब होगी, जब इससे स्टेबल बन रहा होगा। तो हमारे पास ये है वन टू मिथाइल शिफ्ट, तो हमारे पास ये बनेगा C S three C S three C H C S three C S three और यहाँ पर प्लस। ये हमारे पास कौन सा है, थ्री डिग्री यानी टर्शरी कार्बोकैटायन। तो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या होता था, बी आर नेगेटिव अटैक करता था। ये हमारे पास स्लो स्टेप होता था और ये हमारे पास फास्ट।
ये अटैक करेगा यहाँ और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगी C S three C S three B R C H C S three C S three. I think सबका ये क्वेश्चन ठीक हुआ होगा। इसका क्या नेम होगा हमारे पास? Two bromo two three dimethyl, चार कार्बन है तो ब्यूटेन। तो ये हमारे पास आ गया हमारा फाइनल प्रोडक्ट। होपफुली आप सभी का ये क्वेश्चन ठीक हुआ होगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अभी हमने देखा कि अनसिमेट्रिकल Alkenes में जब हम अनसिमेट्रिकल रिएजेंट्स की एडिशन करवाते हैं तो हमारे पास Markovnikovs Rule फॉलो होता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। कब नहीं होता वो आपको तब पता चलेगा जब हम स्टडी करेंगे Peroxide effect, या जिसे हम Anti Markovnikovs एडिशन भी बोल देते हैं। ये Kharasch effect के नेम से भी काफ़ी पॉपुलर है। आइए इसे देखते हैं। नेम से ही क्लियर हो रहा है Anti Markovnikovs मतलब Markovnikovs का उल्टा। बेसिकली Peroxide effect हमें कब देखने को मिलता है? जब हम एच बी आर की एडिशन करवाते हैं अनसिमेट्रिकल Alkenes में पेरोक्साइड्स की प्रेजेंस में। मैंने कहा जब एच बी आर की एडिशन करवाते हैं not H C L not H I, तब हमारे पास हमें Peroxide effect या Kharasch effect देखने को मिलता है, मतलब ये Markovnikovs एडिशन का उल्टा होता है। In presence of peroxides such as benzoyl peroxide, the addition of HBr but not of HCl or HI to unsymmetrical alkenes takes place contrary to Markovnikovs rule. This is known as peroxide or Kharasch effect. Example देखते हैं, थोड़ी और पिक्चर क्लियर होगी। प्रोपीन किसकी एडिशन करवा रहे हैं? एच बी आर की। किसकी प्रेजेंस में? बेंजोइल Peroxide की प्रेजेंस में, जिसको अगर हम ओपन करके लिखें तो वो कुछ इस तरीके से होगा। अब हमारे पास क्या होगा अगर ऐसा है तो Markovnikovs Rule का उल्टा होगा, यानी Anti Markovnikov एडिशन। तो हम यहाँ लिख देते हैं Anti मार्क एडिशन। अब क्या होगा, Markovnikovs Rule के अकॉर्डिंग क्या था कि जो नेगेटिव पार्ट था एडेंडम का या एडिंग मॉलिक्यूल का, वो कहाँ जाता था? वो उस कार्बन के पास जाता था जिसके पास कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स थे। लेकिन यहाँ पर उसका उल्टा होगा कि जो नेगेटिव पार्ट होगा एडिंग मॉलिक्यूल का, वो वहाँ जाएगा जिस कार्बन एटम पर more number of hydrogen atoms होंगे। अब इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, नेगेटिव पार्ट क्या है, बी आर नेगेटिव कहाँ जाना पसंद करेगा, जहाँ पर more number of hydrogen atoms होंगे। तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगी C S three C H two C H two B R, यानी हमारे पास फॉर्म हो गया one bromo propane, one bromo propane. अब अगर हमें डिफाइन करना हो Peroxide, Kharasch या Anti Markovnikovs एडिशन को तो कर दोगे। सिंपल, हमने Markovnikovs का उल्टा करना है कि Anti Markovnikovs Rule के अकॉर्डिंग जो नेगेटिव पार्ट है एडेंडम का या एडिंग मॉलिक्यूल का, वो उस कार्बन के पास जाएगा जिसके पास more number of hydrogen atoms होंगे। यही बात हमने यहाँ लिखी है। According to Anti Markovnikovs Rule, the negative part of addendum goes to the carbon which has more number of hydrogen atoms attached to it. यही बात यहाँ है कि नेगेटिव पार्ट कहाँ गया है एडिंग मॉलिक्यूल का, उस कार्बन के पास जिसके पास ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स हैं। आप देख सकते हैं, आई थिंक फील आया होगा Peroxide इफेक्ट का। सिर्फ आपको ये याद रखना है कि ये तभी होगा अगर हम एडिशन कर रहे हैं एच बी आर की और किसकी प्रेजेंस में, पेरोक्साइड्स की प्रेजेंट में। तो ये आप याद रखेंगे। तो आप इसे नोट करें, फिर हम देखते हैं इस इफेक्ट की मैकेनिज्म को। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं मैकेनिज्म को। बेसिकली जो एडिशन है एच बी आर की Alkenes में पेरोक्साइड्स की प्रेजेंस में, वो होती है हमारे पास फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। इसमें बेसिकली हमारे पास थ्री स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है इनिशिएशन, स्टेप टू होता है प्रोपेगेशन, स्टेप थ्री होता है टर्मिनेशन। आइए वन बाय वन हम डीप में इन तीनों स्टेप्स को एनालाइज करते हैं। सबसे पहला स्टेप है इनिशिएशन। इसमें हम क्या करते हैं, बेंजोइल Peroxide लेते हैं और उसे हीट करते हैं और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है बेंजोइल फ्री रेडिकल की। किस तरीके से, आइए वो देखिए। अब आपको पता है जब हमें सिंगल इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट को दिखाना हो तो हम हाफ एडेड एरो यूज़ करते हैं। अब ये हमारे पास सिग्मा बॉन्ड है, इसमें हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे कुछ इस तरीके से। अब हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन इधर, एक इलेक्ट्रॉन इधर, तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगी two C six H five C double bond O O radical. ये है हमारे पास benzoyl free radical, benzoyl free radical.
अब देखिए हमारे पास जो ये बेंजोइल फ्री रेडिकल बना है, इसकी हम एडिशन करवाते हैं एच बी आर के साथ, और हमारे पास अब ये ध्यान से देखिएगा वही सिग्मा बॉन्ड है, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। अगर हमें सिंगल इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट को दिखाना हो तो हम हाफ एडेड एरो यूज़ करेंगे। तो इसको कुछ इस तरीके से, इसको कुछ इस तरीके से और इसको कुछ इस तरीके से, तो हमारे पास यहाँ पे क्लियरली फॉर्मेशन हो जा रही है C six H five C O O H यानी बेंजोइक एसिड, और साथ में हमारे पास निकल जा रहा है B R radical. First step clear हुआ, कुछ भी नहीं किया, बेंजोइल Peroxide को हीट किया, बेंजोइल फ्री रेडिकल बन गया। उसके बाद हमने रिएक्शन करवाई बेंजोइल फ्री रेडिकल की एच बी आर के साथ और हमारे पास C six H five C O O H plus B R radical बन गया। स्टेप टू है प्रोपेगेशन, इसे ध्यान से देखिएगा। अब हमारे पास इसमें भी टू स्टेप्स होते हैं। पहले स्टेप में जो बी आर रेडिकल है वो डबल बॉन्ड में कुछ इस तरीके से ऐड होता है कि हमारे पास स्टेबल फ्री रेडिकल बने। क्या कहना चाह रहा हूं देखिए, हमारे पास यहाँ पर क्या होता है, इस बॉन्ड का एक इलेक्ट्रॉन इधर, एक इसके साथ, तो हमारे पास बन जाता है C S three C H radical C H two B R. मान लो, मान लो कि मान लो बी आर हमारे पास यहाँ आ जाता तो रेडिकल इधर होता, इधर रेडिकल होता तो वो कौन सा होता है, प्राइमरी। अब यहाँ है तो कौन सा है, सेकेंडरी, यानी मोस्ट स्टेबल है। This is secondary free radical, more stable. अब देखो हमारे पास ये बन गया secondary free radical. Second step में हमारे पास क्या होता है, ये जो रेडिकल फॉर्म हुआ है ये एच बी आर से एच रेडिकल को एब्स्ट्रैक्ट करेगा और एडिशन को कंप्लीट करेगा। किस तरीके से, ये देखो, इसको हम दिखाएंगे इधर, इसको इधर और इसको इधर, तो हमारे पास बन जाएगा C S three C H two C H two B R plus में बी आर रेडिकल. ये है हमारे पास प्रोपेगेशन। स्टेप थ्री है टर्मिनेशन। अब टू बी आर रेडिकल हैं तो ये हमारे पास बना देंगे बी आर टू। किस तरीके से, जस्ट ऐसे ही B R radical, B R radical, ये इधर ये इधर हमारे पास क्या बन जाएगा, बी आर बी आर। ये बस समझने के लिए है, आप ऐसे ही लिखेंगे एग्जाम में। टू बी आर टू रेडिकल हमारे पास बना देंगे बी आर टू। इसी तरीके से ये और ये हमारे पास क्या बना देंगे, अब आप इतना समझ सकते हैं, क्लियरली लिख सकते हैं, C H B R C H two B R. इसी तरीके से अब ये टू थे तो ये बना, अलग अलग किया तो ये बना, ये भी तो टू हो सकते हैं, तो ये हमारे पास बना देंगे C H three C H C H C H three C H two B R C H two B R. ये हमारे पास थर्ड हो गया। इसे भी आप उसी तरीके से समझ सकते हैं, एक रेडिकल इधर एक रेडिकल इधर, चाहे तो आप दिखा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये है हमारे पास मैकेनिज्म। होपफुली आपको फील आया होगा कॉन्सेप्ट का, इसमें इससे ज़्यादा पढ़ने की नीड नहीं है। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर Peroxide effect H B R के केस में ही क्यों देखने को मिलता है, एच सी एल के केस में क्यों नहीं, एच आई के केस में क्यों नहीं। तो आप पहले इतना नोट करें, फिर हम इस क्वेश्चन को भी लेंगे और समझेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि हमारे पास Peroxide इफेक्ट सिर्फ एच बी आर के साथ ही क्यों देखने को मिलता है, एच आई के साथ क्यों नहीं, एच सी एल के साथ क्यों नहीं, एच एफ के साथ क्यों नहीं। तो आप लिखेंगे एक्सेप्शनल बिहेवियर ऑफ HBr। अब देखिए हमारे पास ये टू प्रोपेगेशन स्टेप्स हैं, जो अभी मैकेनिज्म देखिए आप देखेंगे वहाँ पर यही टू प्रोपेगेशन स्टेप्स हमें मिलेंगे, सिर्फ फ़र्क क्या होगा, वहाँ पर x की जगह बी आर होगा, सिंपल। अब देखिए डियर, हमारे पास अब हम वन बाय वन देखते हैं कि अगर x की जगह F हो या सी एल हो या बी आर हो या I हो तो क्या होता है, यानी डेल्टा H क्या होता है, मतलब enthalpy change in kilojoule per mole. जब एच एक्स में एक्स एफ हो तो फर्स्ट स्टेप के लिए जो डेल्टा एच होता है वो होता है डियर माइनस two hundred and nine kilo joule per mole. ऊपर लिख दिया है तो यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं है। और हमारे पास जो सेकंड स्टेप है डियर, इसके लिए हमारे पास जो डेल्टा एच होता है वो होता है प्लस 159 किलो जूल पर मोल, ये है माइनस के 209। जब हमारे पास एच एक्स में एक्स सी एल हो तो फर्स्ट स्टेप के लिए हमारे पास होता है minus one zero one and second step के लिए होता है प्लस ट्वेंटी सेवन। जब हमारे पास बी आर हो तो फर्स्ट स्टेप के लिए हमारे पास होता है माइनस फोर्टी टू, और इस स्टेप की बात करें यानी सेकंड स्टेप इसके लिए होती है माइनस थर्टी सेवन। अगर हम बात करें आई की तो फर्स्ट स्टेप के लिए होता है delta H plus twelve kilo joule per mole and second step के लिए minus one hundred and four kilo joule per mole. अब जो डाटा मैंने आपके सामने लिखा है इससे ये साफ हो जा रहा है कि एच बी आर के केस में जो दोनों स्टेप्स हैं वो एक्सोथर्मिक है। आप देख सकते हैं डेल्टा एच नेगेटिव है, डेट्स वाई हमारे पास जो Peroxide इफेक्ट है वो सिर्फ एच बी आर में देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं एफ के केस में अगर एक एक्सोथर्मिक है तो दूसरा एंडोथर्मिक है, इसी तरीके से सी एल में भी और इसी तरीके से हमारे पास आई में भी आप देख सकते हैं कि फर्स्ट स्टेप एक्सोथर्मिक नहीं सॉरी एंडोथर्मिक है और हमारे पास सेकंड स्टेप एक्सोथर्मिक है। I think अब क्लियर हो गया होगा, इसको आप चाहें तो हाईलाइट कर सकते हैं। आप कोई पूछे आप तो कर दोगे ना आंसर, आप बोलोगे कि सर हमारे पास जो प्रोपेगेशन स्टेप्स हैं उनमें बी आर के केस में दोनों स्टेप्स एक्सोथर्मिक है। अगर हम बात करें एफ की, सी एल की, आई की, उनमें एक एक्सोथर्मिक है तो दूसरा एंडोथर्मिक मिलेगा, क्योंकि डेल्टा एच पॉजिटिव है तो एंडोथर्मिक है। This is the reason. I think clear हुआ होगा कॉन्सेप्ट, आया होगा फील कॉन्सेप्ट का। तो आप इसे नोट करें, फिर मैं आपको प्रॉब्लम्स देता हूं, उसे कर दो और इस लेक्चर को हम फिनिश कर देते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने क्वेश्चन लिख दिया है, सारे कॉन्सेप्ट आपको पता है, जस्ट अप्लाई करने हैं। तो वीडियो को पॉज करो और आप प्रोडक्ट मुझे बताओ। कर लिया ट्राई, तो बहुत ही सिंपल है। एच बी आर है, अनसिमेट्रिकल एल्कीन है तो मार्कोनिकॉफ एडिशन होगी और हमारे पास फॉर्म हो जाएगा C S three C H B R C S three, ये हमारे पास है टू ब्रोमोप्रोपेन। ये हमारे पास कौन सी एडिशन है, मार्कोवनिकोव्स एडिशन, जिसे हम शॉर्ट में लिख देते हैं मार्क एडिशन। क्लियर। अब यहाँ पर एच बी आर है, एच नहीं और Peroxide है। एच बी आर की एडिशन करवा रहे हैं किसकी प्रेजेंस में, Peroxide. तो कौन सा effect, peroxide effect, Kharasch effect या एंटी Markovnikovs Rule. तो हमारे पास यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बनेगा major, C S three C H two C H two B R, यानी वन ब्रोमो प्रोपेन। यहाँ पर कौन सी एडिशन हुई है, anti Markovnikov's addition, anti mark addition.
आई थिंक आप कोई डाउट नहीं रह गया होगा इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। डीप में जाकर हमने एक एक कॉन्सेप्ट को समझा है और उसे अप्लाई किया है। अब एक बार समराइज कर लेते हैं हमने क्या-क्या किया। बेसिकली हम देख रहे हैं हमारी next chemical reaction of alkenes जो है addition of halogen acids. सबसे पहले हमने रिएक्शन देखी क्या होती है, देन हमने उसके एग्जाम्पल्स देखे, फिर हमने देखा एक्चुअल प्रोडक्ट इस बात पर डिपेंड करता है एल्कीन सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल का केस देखा, उसमें मैकेनिज्म के थ्रू एनालाइज किया। अनसिमेट्रिकल का केस देखा, उसमें भी हमने मैकेनिज्म के थ्रू एनालाइज किया, कब मार्कोवनिकोव लगेगा, कब एंटी Markovnikovs Rule लगेगा। आई थिंक क्लियर हो गए होंगे सभी कॉन्सेप्ट्स। होपफुली आपने लेक्चर को एंजॉय किया होगा। तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.